हेलो दियर स्टूरिंट्स वल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल सो चलो बच्चे नेक्स्ट मोस्ट इंपोर्टन यूनेट असी स्टार्ट करें जा रहे हैं ऑप्टिक्स सो अप्टिक्स थे थोड़े जी एमसी क्यूज जाधा डिस्कस करलांगे सिंप्लिफाइव मटेरि अप्टिक्स थी जडी पीडियफ है थो टेलिग्राम चैनल योपर मिल जाएगी सो जडी नुमेरिकल्स थी पीडियफ है वो बेसिकली क्योंकि मैं बच्चे लास्ट मोमेंट था चानू पीडियफ प्रोवाइट कारनी चान्या था एस जो पीडिय एफ है इधि विचे था बच्चे पीवाई क्यू मतलब की प्रिविएस एर दी कुश्चिंस मिल जानगे ठीक है सो जो साथी पंजाब बोड दे अकॉर्डिंगली बच्चे इंपोर्टेंट नुमेरिकल्स है ओही फिलहाल में PDF दीविच प्रोवाइट कर रही हैं हां अगर जिनने बच्चियां दा ट पेपर दे विचे देखंडी जरूर मिलता है सो एक चीज मैं बार-बार कहा रही हैं अगर लास्ट मोमेंट ते सिर्फ मोस्ट इंपोर्टेंट या सिर्फ पीवाई क्यू करके साथा सर्जेगा 70 आउट आफ 70 आजानगे बच्चे जेड़े स्टूडेंट्स शुरू तो बह कुछ ना कुछ न्यू चीजा सानू पेपर दे विचे देखंदे ले मिल दिगा स्पैशली वान एंड टू माक्स दे कुश्चन से विचे सो जिनना बच्चियांदा टार्गेट 70 आउट आफ 70 आप बच्चे बार-बार सुजेस्ट कर रही हैं एंच्च्की दे लई एक्स्टरा मेंदा टू माक्स दे कुश्चन से ली एक्स्टरा मेंदा करो अपनी मॉड्रन दिनेश जो वी थवढ़ तको बूक का बच्चे बेसिकली मॉडरन दी जो बैक एक्सोसाइस आना ओ दी विचे कुश्चन सान देचांसे ज्याधा रहां सो तुसी बच्छे एक्वरेट दी बुक अच्छी तरीके ना कंप्लीट करके जाओ अगर एक्वरेट दी बुक नहीं है तो युनिमेक्स दी बुक है बच्छे ओ भी बहुत अच्छी बुक है MBT दी विचे थोड़ा material लेसा बट MBT दी बुक भी अच्छी है तो युकल कोई ना कोई helping बुक होनी चाही दिया पंजाब बोर दी जित्तो तानों बच्छे पंजाब बोर दा material पता जाल जेगा क्लेर हो गया सो चलो बच्छी आप अपनी वीडियो स्टार्ट कर दियां सब्तो पहला पास लिबस डिस्कुस कर लिए कि इस लिबस दे विच असी केडियां केडियां चीज़ा टू मार्क्स थ्री मार्क्स फाइव मार्क्स दे लई प्रपेयर करना इत्तो बच्छी कुशन आएगा प्लस नालिक नुमेरिकल आएगा थ्री मार्क्स दा फाइव मार्क्स दा बच्छे एक कुश्यन होएगा सो एत्थों वी क्यालो था नू इंटर्नल च्वाइस जड़ियां मिल जाएगी सो टोटल दिख्छा जावित थोड़ा 14 मार्क्स दा जड़ा पेपर ह ना करके जान्या बचे 5 मार्क्स 100 परसेंट तुसी कैलो जड़े-जड़े टॉपिक्स में दास दरी आ हो करके जाओंगे था फाइव मार्क्स दाफ्टों पक्क्के आ जान्गे थ्री मार्क्स बचे वेव आप्टिक्स दाशी चाड़िके नहीं जानी नुमेरिकल दाशी छ सबतो पहला स्लिपुस देचाल बच्छे बच्छे सबतो पहला है रिफ्लेक्शिन ऐठ लइट रिफ्लेक्शिन तॉपिक जडिया बच्छे तुस्यू टॉपिक conservator Mirrors Mirrors formula reflection of light Total internal reflection सफ़ेरिकल mirror दे six welt केसीज ठीक है जेदे विच्छो 4 cases convex spherical surface देया और 2 cases concave spherical surface देया सो बच्छे convex दे विच्छ rarer to denser and denser to rarer medium वाला case अगर थो आनो इस 6 cases बहुत अखे लागरिया सिरफ और सिरफ 2 case कार लो convex दे सिरफ 2 case rarer to denser and denser to rarer medium अगर थो आनों लागरिया भी साननों 6 दिया 6 diagrams confuse कर रहे हैं clear हो क्या सो बच्छे important है एत्थों जडाया थोटा 5 marks दा question बन सकता है then total internal reflection and its application बच्छे total internal reflection 3 and 5 दुनना दे विच्छे question जडाया देख्या जा सकता है एत्थों बच्छे MCQs V बन सकता है उस्तों बाद आजाओ reflection at a spherical surface reflection by lens lenses thin lens formula equation हाना एत्थों बच्छे जडा lens maker formula lens maker formula sorry lens formula और mirror formula lens formula और mirror formula देविच्छों बच्छे ए थोड़े जे less important असी derivation कैसा कदेया numericals बच्छे बहुत जादा easy वाले numerical count किते जान देया है सो हो सकता है की paper देविच आजाए बट एन्हों सी बहुत जादा importance भी नहीं दी सकते lens maker formula this is the most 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 important question most important एही paper देविच पता नहीं बच्छे किनी कवरी आ चुका है 2010 देविच 11 देविच 12 देविच 13 15 17 हाना काफी बार बच्छे 2023 देविच भी आया सी so lens maker formula एक एत्धा दा question आ जेडा तुसी मन के चलो की 90% chances हुन देया paper देविच 5 marks दा question आ देले so lens maker formula सबने diagram अच्छी दरीके नल बना के और बच्छे नो अच्छी दरीके नल solve कर लेना next power of lens चोटा जा topic हा combination of lens बच्छे दो questions numerical देविच MCQ देविच आ सकते है otherwise derivation आंदे chances काटा ठीक है reflection throw prism बच्छे reflection throw prism ये 3 और 5 marks दोना दे विच आ सकता है clear हो गया तो basically देख्छा जावे बच्छे पंज नमबर दे 4 articles हा spherical mirror ठीक है total internal reflection जड़ा थोड़ा जे 5 marks ली less important हा lens maker formula और prism ठीक हाची आ सारी इननेक पोर्शन ओसी कहनने या ray optics की कहनने या ray optics हुण आजो बच्छे second optical instrument optical instrument देविच दो चीच जाया इक हैगा या microscope microscope देविच बच्छे हैगा थोड़ा compound microscope and astronomical telescope astronomical telescope बच्छे reflecting and reflection दोन्नों reflection and reflection त्योदी magnification सो बच्छे microscope V जड़ा या 5 marks जा सकता और telescope V जड़ा की 5 marks देविच question आ सकता या ठीक है जी clear हो गया सो बच्छे ए दोन्ना दे विच internal choice हो सकतिया तीसरी internal choice के दे विच होएगी थर्ड वन इस wave optics दे विच किया बच्छे Huygens principle दे दो लोजा reflection and reflection दोन्नों 3 marks दे लई most important आ और 5 marks ले भी important आ क्योंकि बच्छे wave optics काफी reduce होगी ठीक है so 3 ली भी important आ 5 दे ले भी जिना बच्छा नहीं सोच लेया कि इसी उपर वाला portion जड़ा ray optics दे optical instrument बहुत अच्छी तरीके ना कार लेया साथा 5 marks दा कोशन इतो complete हो जेगा ठीक हो बच्छे बट 3 marks दे theory question भी आना या रब ना करे बच्छे तिन नमबर दा कैलो numerical भी wave optics चो आ गया ते कैलो theory ocean भी उच्छो या गया असीता तिन नमबर साथे सिद्धी गया इस करके हाइगंस principle बिलकुल भी छोड़के नहीं जाना तुसी तिन नमबर्च करना ही करना है ठीक है जी बट फिर भी देख लाना बच्छे comment section च पुछ लेय wave optics बिलकुल छोड़के जाना मूर्खता वाली गाला है हाइगंस principle करके जाओ reflection और reflection तिन तिन नमबर देविच आसा कतिया उस्तो बाद आजो बच्छे अपना young's double slit experiment and expression for fringe विर्थ मतलब तुसी बिट्टा पता करना बच्छे ए पांज नमबर दे लई most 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 important question most important इनो अच्छी तरीके ना कर लो जिन ना अच्छी तरीके देना कर सकतिया next diffraction due to a single slit ठीक है बच्छे ए वाला question पांज नमबर ची ही आन्दा है but very less important question क्योंकि wave optics दे विच कोई questions जादा है यह नहीं एक हाइगंस principle है दूसरा जडिया सादी interference है ठीक है तीसरा diffraction है so polarization वी बच्छे बच्छे लौ चक दित्ता गया या so reduce labors हो गया so ओथो भी 5 marks दा question नहीं बांदा basically सिरफ तिन questions हा हाइगंस principle interference and diffraction ठीक है so diffraction अगर तुसी नहीं करना चान्दे diffraction छोड़ दो क्योंकि तिन नमबर देविच बच्छे हून तक पंजाब च्छे कदे नहीं आया हून तक सो fringe वेर्थ भी पंजरंबर चे ही important थ्री माक्स देविच एधा numerical आ साकताया बट ए क्वेशन थ्री माक्स दे लहीं भी कैलो less important हा हाइगंस principle बिलकुल भी छोड़के नहीं जाना जोड़े बच्छे वीडियो ते आनना सुन रहा बच्छे ते आनना सुन लो एथे तक portion बहुत अच्छी तरी move on कर देया अपने simplify material दे उपर है सो बच्छे simplify material देविचे सब तो पहला 3 marks दे questions जड़े हा गिवन है ठीक है unit 6 है साथा optics 3 marks दे unit है बच्छे हाइगंस principle सब तो पहला गिवन हा दोनों ही laws गिवन है reflection and reflection next prism formula वेस्टर्स law of polarization of light बच्छे basically एस labor से विच्छोर dues है बच्छे ओधे विच्छ भी तुसी देख्या होएगा कि मैं 3 marks से विच टेस्ट दे विच पाया सेगा state and prove बवेस्टर्स law हना ओधो भी मैं था नुक्या सेगा कि बच्छे इहे जरूर prepare कर लाना क्योंकि important topic है चाहिज labor's dimension है चाहिए नहीं है जिना बच्छे आंदा target 70 out of 70 वाला है बवेस्टर्स दो जरूर पाढ़ लो ठीक है next obtain an expression for the effective focal length of a combination of two thin lenses अगर two thin lenses नो अपस विच रख देता जावे था कितना दा होईगा ठीक है इंटर्फेरेंस जेडिया ओबे कार दिया conservation of energy नो सो बच्छे सारे simple questions है अगर कोई दिक्कत होएगी परिशानी होएगी ता please comment section देविच पूछ ले ना हुन आजो बच्छे next question है जिड़ा five marks देविच हुन देखो ते आनना बच्छे five marks देविच सिरफ और सिरफ दो questions दे होए या इक कहेगा या fringe वेर्थ मतला बीटा पता कर मतलब या था interference सा question आया and diffraction दा मतलब बोड दे accordingly simplify material दे accordingly सिरफ दो question वेर्व optics दे विच्छो जडएकी important है हुन आजो ray optics दे उपर ray optics विच किया बच्छे focal length of a double convex lens and radius of curvature हुन बच्छे radius of curvature के दे विच्छान दाया 1 over f equals to mu minus 1 1 over r1 minus 1 over r2 मतलब की आ relation drive current दे लिक्या आगया and this is the lens maker formula समझागे इसो ये lens maker formula है ये दा मतलब अगर इस form दे विच्छुत्वार नो question आगया तक अब रान दे जरूरत नहीं है next total internal reflection हा बचे total internal reflection जड़ाया necessary conditions लिखनी आया then relation पता करना बचे 3 च भी आ सकता ते 5 च भी आ सकता है अगर इस आगे था 5 marks ताएगा हुन इस question मालो अगर ये बच्चे question paper दे विच आ जानदा है और विच्छ देख लो बच्चे अगर interference आया जा केड़ा आया वो question attempt करेंदी कुशिश करो अगर तो अगर देको pages है गे आप इच्छे बाचे गे pages अगर भाइचांस टेलिस्कोब बच्चे एक जानदा है तो अगर भाइचांस टेलिस्कोब बच्चे एक्जाम दे विच आ गया क्योंकि ये थोड़ा जा लेंथी आ वोइड करेंगे ओ 5 मार्क्स नो पहला attempt करेंदी 5 मार्क्स फिर लास्ट विची attempt करेंगे ओ समझ आ गया? सो नेक्स्ट आजाओ इक्वी कन्वेक्स लेंज और फोकल लेंथ 15 सेंटीमेटर इक्वी कन्वेक्स लेंज मतलब एद्दा दाइकल लेंजा काट कर देता गया इनू 2 इक्वल हाफ दे विच आ शोन इन फिगर ता फोकल लेंथ जड़िया आसी पता करनिया हुन तिया आना देखो बचे फोकल लेंथ किन्नी आ? साड़िकोल 15 सेंटीमेटर अगर इननू काट देता गया ता साड़िको प्लेनों कन्वेक्स लेंज बन जाना ठीक है जी? जेदे विच साड़ि वैल्यू किन्नी होएगी? आर वान दी वैल्यू आ राजेगी इतने आर टू दी वैल्यू जड़िकी इन्फिनिटी ते चले जाएगी साड़िकोल बेसिकली फॉर्मुला की बाण गया? वन ओवर एफिकोस्टू म्यू माइनस वन वन ओवर आर आर वान दी जगाते कल्ला आ रा गया अरिजिनली फॉर्मुला की या वन ओवर एफिकोस्टू म्यू माइनस वन ओवर आर वन माइनस वन ओवर आर टू हना? उन्हें दोना नों अगर बच्चे सी सॉल्व करिये तक की होएगा? वन ओवर फोकल लेंथ दी जगाते बच्चे एदी जगाते इसी वैल्यू के नहीं पुट कर देती 15 सो मैं था उन्हों पेज दे उपर सॉल्व करके दिखा नहीं है क्योंकि कैल्कुलेशन थोड़ी लेंथ ही है और बच्चे फिर इत्थे होश पॉश उम दाया सो देखो राजी सबतो पहला सी फॉर्मूला लिख लिए 1 ओवर एफिक कोस्टू म्यू माइनस वान ओवर आर वन माइनस वान ओवर आर टू हना इत्थे बेसिकली आर टर्म सीगा मैं शॉट कट लगाता ठीक है सो क्योंकि बच्चे ही कन्वेक्सलेंस दी गल किती गी ता आर वान दी वैल्यू किन्नी हो गई थो अड़ी आर और आर टू दी गल किन्नी हो गी माइनस आर ठीक है जी जो दो इना दी वैल्यू पुट किती आर वान दी वैल्यू असी आर पुट कर देती मतलब इत्थे आ ग ता R 1 प्लस 1 किन्ना हो गया 2 ओवर R ठीक है जी सो नेक्स देखो सेकंड केस देविच एज हाफ लेंज माल लो होना सी लेंज नूं कट कर देता मतलब कि लेंज इतना दा हो गया ता R 1 दी वैल्यू R ही रहेगी बट R 2 दी वैल्यू इंफिनिटी चलेगी क्योंकि माइनस आर सी ता माइनस इनिफिनिटी ठीक है अदर्वाइस माइनस इनिफिनिटी लिखना पूल लवी गये ता 1 ओवर इंफिनिटी जड़ा 0 ही हो जेगा तो R टर्म निगलेक्ट होगी तो सद्धिकुल R टर्म बचेगी मियू माइनस 1 ओवर R एक एक्वेशन बचे उपर आईया दिस इस 1 ओवर F और आईया 1 ओवर F देश दिस इस सेकंड एक्वेशन फॉस्ट नों सेकंड देना बचे डिवाइड किता ता सद्धिकुल जेड़ तो 2 15 जा 30 सेंटीमेटर मतला 1st MCQ जा अंसर दो अटा किन आ गया 13 सेंटीमेटर क्योंकि बचे पॉजिटिव 30 सेंटीमेटर आया मैं 13 बोलता है इस 30 सेंटीमेटर हना सो सी जा ओप्शन आ गया तो अटा 30 सेंटीमेटर नेक्स आ हाव दस दो फोकल लेंथ ओफ अवर कन्वेक आ हुन दिया इस कंपरेटिव टू वाइलेट लाइट लाइट सो फोकल लेंथ की होजेगी इंक्रीज करजेगी जदो असी रेड लाइट यूज करांगे वेवलेंथ करके नेक्स्ट आ जो ग्लास लेंज इस इमर्जड इन वाटर हुन असी एक ग्लास लेंज लेता और इन अधि पावर नो की होएगा जडियो अधि पावर हा ओ बच्चे जिद्दा ही पाणी दे विच्ट लेंज नो डिप किता ते इधि फोकल लेंथ इंक्रीज हो जान दिया बिकॉस फोकल लेंथ इक्वल तो रेसिप्रोकल ओफ पावर ता पावर की होजेगी थोड़ी डिकरीज होजेगी क्लेयर हो क्या तो सेकेंड आएगा बच्चे बी ओप्चिन हो दस दा मैंगिफाइंग पावर औफ तेली स्कोप चेंज ओन इंक्रीजिंग दे लीनियर डायामीटर ओफ इट्स अबजेक्टिव होजेगी बच्चे सादी कुल तेली स्कोप तेली स्कोप दे विच एक की या वट डेलेंस जड़ा की अबजेक्ट दी तरफ पे आया तक की होएगा बच्चे पहली गल जीड़ा एदा इक्वेशन आदी या फॉर्मूल आदा उदी विच डायामीटर ही है नी ठीक है जी सो सानों दिमाग ते बोज पांदी जुरूरत नी क्योंकि डायामीटर ते डिपेंड ही नी करता चाहे डायामीटर नू कैलो कुछ भी क डायामीटर ते डिपेंड पावर करेगी नी ठीक है वो दू नौट डिपेंड ओन डायामीटर नेक्स आजाओ वट इस लमेगनिफाइंग एंड फोकल लेंथ और फलेन मिरयर दी वैल्यू पथा करने या और मैगनिफिकेशन की नी हुन दिया बच्चे प्लेन मिरयर दी प एन अब्चिक्ट हुन सटी को प्रोच किता गया कन्वेक्स लेंज फ्रॉम लेफ्ट ओफ दा लेंज विद युनिफॉर्म स्पीड फाइव मीटर पर सेकंड हुन सटी को कन्वेक्स लेंज आ कैन्दे ये कि एतरो जड़ी रे आफ लाइट आ रिया जड़ी इमेज आ बच्छी ओ नौन युनिफॉर्म एक्सरेशन देना जाएगी नौन युनिफॉर्म एक्सरेशन क्यों क्योंकि बच्छी हो सा किता बिल्कुल सेंटर चे जावे हो सा किता इदरो जाके आहा तो ये एक्सरेशन जड़ी आ ओ सेम नहीं होईगी so non uniform acceleration non uniform acceleration moving away from the lens towards the lens नहीं away lens तो पिच्छे नू जा रिया ठीक है जी so away जा रिया so एथे आगया option number C next an astronomical telescope has a large aperture एदा a large aperture क्यों हुँ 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 क्योंकि maximum जड़ी light नू हुआ ओनू observe कर सके हना अंदर उदे अंदर आ सके maximum rays of light उदे अंदर पास हो सके so higher resolution हो वे ठीक है जी so 7th दा आएगा D next ना बचे जड़ा 8th question बचे 8th question जड़ाया CBSC board आया CBSC दे sample papers तुसी देखोंगे ना ओदे विचे है काफी famous question ना बट पंजाब बोर दे विच मैं कदे भी एक question नहीं देख्या so क्योंकि हुन पंजाब बोर दे विचे इदा दे questions आई हुए आता बचे थानू इदा दे question कार लाने चाहिए दिया सो जिना बच्चेयां दा target 70 out of 70 वालाया बचे एक वारी जीडे की CBSC दे sample papers या ओधल के देख्या ना सिरफ केलो की MCQs जाहूर कुछ नहीं देखना सी सिरफ MCQs देखो दो अप्तिकल देनस्टी ओफ अँसादे को बचे तर्पेंटी ना इस हायर दें लेयर ओफ टर्पटीन फ्लोटिंग ओवर वाटर इन अ कंटेनर एक कंटेनर दे अंदर असी पाणी पार लेया एक टर्पटीन लेया ठीक है जड़ी टर्पटीन हों दिया बच्चियो ओधी डिंस्टी लो होन करके ऊपर आजेगी ठीक है जी तक कंटे जड़ी विच वन ओफ दर फोर लेयर इंसिदेंट ओन अटर्पटीन इन पाथ शोज इस कोर्रेक्ट केड़ी बिलकुल कोर्रेक्टली जा रिया हवा जड़ी या रेरर मीडियम है जदो रेरर टू डेंसर मीडियम गई हना रेरर टू डेंसर मीडियम गई ता तू वर्ट्स नॉर्मल जड़ी बैंड हो जएगी हलकी जी नॉर्मल वल बैंड हो गई जिदना ही तरपटें तो बचे वाटर देवी चगी वाटर इस रेरर मीडियम ता अवे फ्रॉम दे नॉर्मल चले जाएगी ठीका आवाला था टू वर्ट्स आ गया आप बिल्कुली सिद्धा निकल गया कोई फरक है नहीं आवी गलता सो ओनली सेकंड ओप्शन इस राइट आंसर सो ओप्शन बी इस राइट आंसर नेक्स ता वेंड डायामेटर ओफ अबजेक्टिव ओफ एन एस्ट्रोनिमिकल टेलिस्कोप इस डबल इस लिमेट ओफ रेजोलिशन इस लिमेट ओफ रेजोलिशन कितना दी हुएगी उन बच्चे डायामेटर जडाया अगर ओ ऐस्ट्रोनिमिकल टेलिस्कोप दा डबल कार देता जावे उन बच्चे एथे जडाया resolution power जड़ा की सटा reduced topic अटेलिस्कोप दा उत्थोई question बनेया हुया so otherwise आनो read out करन दी जरूरत नहीं है but formula एक वरी तुसी देख लो हो सकदा paper देविच आजवे resolution power is equal to 1.22 lambda divided by diameter d हना उना नहीं क्या अगर diameter जड़ा objective दा ओडबल कर देता जावे आगया 2d डबल कर देता जावे ता limit of resolution जड़ा की एनू की होएगा ता rp dash बच्चे किनना होजेगा 1 by 2 होजेगा क्या ता सारा rp ही या ठीका ता half होजेगा so option number c is the right answer which one of the following cannot be polarized केड़ी एक rays या wave आजेनू polarized नहीं किता जा सकदा that is the sound wave next आजो the angle between pass axis of polarization and analyzer is 45 हुन बच्चे angle जदो पास किता गया एक analyzer और एक जड़ा की polarizer हा हना ओदे विचो पास किता गया बच्चे not it is type of convex lens it is like this ठीक है मतलब polarizer और analyzer कुछ इस तरह दी हुन दिया the percentage of polarized light passing through analyzer is can the analyzer दे विच्चो किन्नी जड़ी लाइट हो पास कार साकती है so एदा answer is 50% थो आजे बच्चे जड़ा simplify material हा उत्ती जड़ा answer हा वो 25 दिता होया so बच्चे 25% नहीं हा it is 50% so एदा mathematical portion method इना शेयर कर दिया ताक इता नुक्लियर हो जवे so बच्चे देख सकते हां कि आई इदा formula की हुनदा directly proportional to cos square theta हाना cos square theta है या so cos square theta दी value होसा नो 45 degree given है what is cos 45 that is 1 divided by under root 2 हाना under root 2 हा था बच्चे square देना under root cancel out हो गया था 1 by 2 हा गया 1 by 2 मत्तभ 0.5 अगर इन्हों percentage च निकाल ले जावे था बच्चे 50% आजेगा थो आड़े simplify material देवीच ए आंसर गलत है अधरवाइस बच्चे एता answer किना आएगा 50% next question आजो a short pulse of white light incident from air to glass slab at normal incidents हाना एक short pulse जड़ी हा एक glass slab देवीच गई ता after traveling through the slab the first color is emerge is जड़ा first color हा ओके ड़ा emerge होएगा तो बच्चे सब्तो जड़ा जड़ी wavelength होएगी ओही सब्तो पहला emerge होएगा which is red light so option D is a right answer next आजाओ the two lenses of focal length 20 ठीक है इक दी focal length की निया 20 cm और दूसरे F2 दी value की निया minus 40 cm held in contact if an object lies at infinity image formed by the lens combination will be पचे lens combination सड़ा की होएगा formula की हुन दाया की 1 over F equals to 1 over F1 plus 1 over F2 so 1 over F मतलब की 20 एदर की आजेगा minus 40 क्योंकि minus बच्चे मैं उपर लेगी ता आगया minus 40 so देखे जावे ता सड़े को आगया 2 minus 1 तू जो 1 निकाले ता सड़े को आगया 1 over 40 so F दा अंसर थो डा की ना आगया 40 cm so option number C is a right answer next आजाओ an unpolarized light is incident on a medium of refractive index under root 3 हुन रफ्रेक्टिव इंडेक्स बच्चे थो अनो गेवना मतलब म्यू दी value under root 3 गेवना at polarizing angle of the medium the angle of reflection जड़ाया तुसी पता करना so बच्चे म्यू के दे इककोल होंदाया tan ip दे इककोल so सानो नी पता ip किनना है so ip के दे इककोल आजेगा tan under root 3 so tan under root 3 थी बच्चे value किननी हुन दिया that is so बच्चे सड़ा जड़ा tan ip answer आया so दुबारा लिखलें दे इनू बच्चे tan inverse under root 3 थी value किननी हुएगी 60 degree so ip आगया बच्चे incidence angle इनना नी पुच्चे angle of reflection किनना है so ip plus angle of reflection equals to 90 degree है न so r के दे इककोल आगया 90 minus ip which is 30 degree so 90 minus 60 is equals to 30 degree ip equals to 60 degree actually बच्चे हुन मेरा सिर दुख रहा थोड़ा जी तब्या ठीक नी है कि ता मैं हलका फुलका mix up हो रही है मेरी wording so not 60 degree it's 30 degree answer is 30 degree angle of reflection पुच्चे जे angle of incidence पुच्चे हा हुनदा था बच्चे 60 आणा सी angle of reflection पुच्चे आता angle 30 आएगा हुन देखो optical fiber is based on total internal reflection so 15 बच्चे जिद्धा हुने 10 कोश्चन आजवे था कहलो 5 seconds question तुसी पड़े था 5 seconds जिद्धा था अंसर आजानगे हना so next देख लो the characteristics feature of light which remains unaffected unaffected मतलब जड़ी चीज कदे फर्क नी पाएगा हना so एथा बच्चे जदो तुसी light दी गल कर दिया reflection देविचे reflection जगी हुन दा ray of light आई ते दूस्रे medium चे चलेगी ता velocity change हुन दी हुन दिया velocity change हुएगी ता definitely lambda v change हुएगा lambda change हो गया नाड़ी बच्चे दी speed increase या decrease हो सकती या so ev हो गया हना उनना ने किया जड़ी unreffected नहीं बदल दी that is frequency frequency नहीं कर दे भी change हुन दी next आजो the value of refractive index of a medium of polarizing angle ip दी value था नू 60 गिवन है हुन म्यू पता करना म्यू के दे इक करा बच्चे tan ip दे ip दी value 60 what is tan 60 बच्चे tan 60 दी value के नहीं हुन दिया अंडरूट 3 so थोड़ा सिद्धा अंसर आगया अंडरूट 3 ए option ठीक है जी so I hope बच्चे कैलो की questions थोड़े बहुत helpful होनगे ठीक है so next question आजो बच्चे दे true false या true false बच्चे similar type दे true false या इकवरी करके देखला ना answers बच्चे थोड़े simplify material देविचे given next आजो बच्चे wave optics देविचे wave optics देविचे wave optics देविचे थोड़े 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 plane glass surface at an angle of incidence, idinine, it, angle of reflection भी आर, अगर incidence ले एंगुल आया, reflection ले अरा, what should be the angle of incidence, so that the reflected and reflection, are perpendicular to each other, बच्चि बेसिकली ए एक क्वोश्चन कित हो आया, वे सिर्ष्टि से लो आतो, चेड़ा की स्लेब से वे च रुड़ी खुश्टी या, एदा मतलब सड़े simplify material दे MCQC भी आया होया हना उनने direct questions भी डाल लिया होया है सो एक question बचे बिलकुल भी छाटके नहीं जाना उन बेसिकली बचे ray of light आई टकराई और चलेगी हना सो एक एदन नू ray of light चलेगी आद धोना दिविच का आज़ेटा angle हुंदा that is the 90 degree angle so I plus R is equal to 90 degree so एथे बचे जड़ा option है that is the option number A next आज़ो मालेस लो या बचे अगेन मालेस लो सानू नहीं क्या गया पिपर दे विच so एवी important है तुसी देख लेएदे questions आई हुए है so एवी question असी करना है हुना आज़ो unpolarized beam of light of incidence I0 is incident on a polarizer P1 so I0 intensity दे नाल जड़ाया मतला P1 दे विच्चो जदो ray of light निकली था जड़ी intensity सीगी ओक इनी सी सड़ी I0 ठीक है another polarizer अगर सी P2 held parallel to it such that its passing axis is orientation at angle theta मतला theta angle दे नाल अगर एथो पास किता गया P2 दे विच्चो ता जड़ी intensity या ओक इनी होजेगी at what percentage of the light will emerge from the system the system दे विच्चो कितना दी होएगी सो बच्ची क्योंकि 90 डिगरी ना गई या तो जड़ी I dash हा ओक हुन था डी किन्नी होजूगी I0 over 2 cos square theta ठीका original intensity दा half होजेगा intensity काट जेगी सो बेसिकली हुन अगर असी दी value पुट कर गए हुन formula साटे को हैगा बच्ची आ रहे है formula I is equal to I0 cos square theta I intensity थो अड़ी किन्नी होगी बच्चे अद्धी होगी है ना सो हाफ होगी cos square theta किन्ना आजेगा cos 60 degree what is cos 60 cos 60 equals to 1 over 2 2 2s आ किन्ना होगया 4 4 2s आ 8 so I0 over 8 यह थोड़ी कैलो अगली जदो P2 दे विच्चो ray of light पास होई था ओधी intensity है होण उनना ने क्या percentage बता करो पचे percentage find the percentage of intensity तक कितना कर रहांगे original intensity divided by जो थोड़ी बच्चे कैलो next intensity आया which is original over 8 over I0 हना जो थोड़ा answer आया answer किन्ना आया सेगा I is equals to 8 over I0 यह थोड़ी दे लिखे देता 8 divided by I0 multiply by 100 so I0 ना I0 cancel out हो गया 4 2 दे table ते पहला cutting कर दो तर थोड़ी को 25 आ गया एदी cutting करांगे ता 12.5 percentage जोड़ा यह थोड़ा answer आजेगा so option number C is a right answer so basically बच्चे एवी पंजाब बोड़ दा PSEB दा कोशन नहीं हा हले तक बच्चे इदा दी percentage वाले कोशन साटे पंजाब बोड़ नहीं देखन नू मिल दे basically बच्चे इंटेंस्टी दे जिन्ने भी कोशन आ हा CBSE दे बच्चे ए CBSE दे कोशन आ जड़े percentage वाले यह थीका सो कैलो की वेव आप्टिक्स और रे आप्टिक्स इना ने थोड़ी जो टाच CBSE दा दितता हुया एदा मतलब था नुहल के फुल के CBSE दे MCQ दे MCQ दे विचो करने पैरन के बाकि जिन्नी भी बच्चे मैं हुन तक वीडियोज अप्लोड किती हैं सिंप्लिफाई मतीरियल दिया किसे विच वी MCQs बहुँ जादा CBSE पैरन दे नहीं आये हुए सी बट अगर मानलो सिंप्लिफाई मतीरियल दे विचो कुश्चिन्स आ जान दिया तब अच्छे इथे CBSE टाच जा सो CBSE दे कुश्चिन्स हो साकतिया ठीक है जी सो नेक्स्ट कुश्चिन देखो इन यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट दे सेपरेशन बिट्वीन दे स्लिट इस 0.8 mm स्लिट दी विचका आर ली बच्चे डिस्टेंस तो अनू गिवन हा एदा मतलब ए चीज तो अनू गिवन हा small d so small d is equal to 0.1 mm mm नू बच्चे convert करो मीटर दे विच ता आगया माइनस 3 मीटर हना बच्चे देखो आ कोश्चन उन मैं डिरेक्ट स्क्रीन ते सॉल्व कर रही है ता मतलब मेरे को एदा PDF नहीं होईगी कुछ बच्चे टेलिग्राम ते बार-बार कहन दिया कि मैं टेलिग्राम शियर कर दो PDF शियर कर दो बच्चे PDF बनाना मेरी बास दिकालनी है कि पहला मैं एक white sheet लावा ते सुना-सुना करके लिखा बच्चे इनना time कहलो manage करना मेरे लिए थोड़ा difficult है सो मैं विडियो रिकार्ड कर दिनी है कि एवी कहलो मेरे लिए एक टार्गेट हुन दै सुन रहे है छोटा जा बच्चा बोल रहे है ममा जी हना ए बच्चा मेनू बहुत तां करता विडियो रिकार्ड करनी बच्चे मेरे लिए थोड़ी difficult हुन दिया दा वेवलेंथ अफ दा लाइट यूस्ट इस शिक्स हंड़ड नैनोमीटर सो एथे था नू वेवलेंथ मतलब लैमडा मेरी वेटी हास के चलेगे कि ममा एद्दा बोल रहे है लैमडा इस इकोस टू शिक्स हंडडड नैनोमीटर बच्चे लैमडा इस शिक्स हंडडड नैनोमीटर विच्च इस टैन रहे है पावर नाइन कैपिटल डी बच्चे सानू वन मेटर गिवना स्मॉल डी सानू 0.1 इंटो 10 रहे है पावर माइनस 3 गिवना पहला ता आवला डेसिमन लुठा दो उपर जला गया आवली 3 उपर लै जो ता प्लस दे 3 हो गया मतलब कि या 4 हो गया हाना सो आ 4 जिरो सा आ 2 जिरो सा ता हो गया 6 जिरो सा 10 दे विच्चो 9 दे विच्चो 6 गिगया ता आगया माइनस 3 6 इंटो 10 रहे है पार माइनस 3 मीटर सो दिस इस 6 मिलिमीटर हना 6.0 मिलिमीटर सो ओप्षय नमबर बी इस राइट आंसर दिखो बच्चे थोड़ जा लेंथी mcqs हो गया सो ए नुमेरिकल बेस्ट जिड़ है इनना लेंथी वाला नुमेरिकल है इवी बच्चे cbsc दा कुश्यन है ठीक है इवी साधे पंजाब बूर्दा कुश्यन मतलब की mcqs नहीं है कुश्यन हैगा साधे पंजाब बूर्दा बट mcqs नहीं है नेक्स्ट आजो इन यंग्स डबल स्टेट एक्सपेरिमेंट दिस्टेंस बेविन टू consecutive bright and dark fringes are given by बच्चे असी इननों किद्ण एक्स्पेरिमें कार सागदियां बिटा इस इकुस्टू lambda d over d देनाल so lambda d over d option number a is a right answer इन यंग्स डबल स्टेट एक्सपेरिमेंट the fringe width as seen on the screen is अगर असी यंग्स डबल स्टेट एक्सपेरिमेंट लननेया तक एन दे fringe width था ओ किद्दा निया शो हुना so answer is hyperbola hyperbola कुछ हैद्दा दिया बच्चे जड़िया आया waves ओ था नों शो हुन दिया next आ जाओ the light source used in young's double slit experiments are चलो light source used in young's double slit experiment are हना ओ किद्दा दी हुन दिया coherent sources असी यूज़ कर दिया so sit the basic question आ गया बच्चे 9th question आ जो what is the effect on the angular width of interference fringe in young's double slit experiment when the slit move near the plane of the slit अगर slit वाला सी move कर देता जावे ता किद्दा दा होईगा बच्चे angular width थे की effect पाईगा बीटा थे की फर्क पाईगा अगर असी slit नो कैलो change कर देता ता बच्चे होते कोई फर्क नहीं पाईगा हना वो दादी ही रहेगी so this is constant 10th question देखो the phase difference between two waves at a place of constructive interference is given by multiplier बच्चे ओ केदा हुंदा है हुन इत्थे देख लो constructive मतलब की bright fringes बनन गिया थे अगर bright fringes दी गल किती जावे था असी उन्हों simple multiply कर दिया even number देनाल मतलब की 2, 4, 6, 8 देनाल so even multiplier of pi next path difference between two waves at a place of destructive destructive मतलब की dark fringes बनन गिया अगर dark fringes बनिया तो odd multiplier हुन दा बच्चे pi by 2 दा so option D is the right answer diffraction effect to show that light does not travel straight line diffraction ने शो करदा की straight line देविच कदे travel नी कर सकदा under what condition the concept of ray optics are valid कोई एक कैंदे दसो reason दसो की जड़ा इन्हों कैलो satisfy कार सके which is ZF is very very greater than D next is bending of light phenomena is shown by जड़ी बच्चे bending of light है ओ केड़ा phenomena है जड़ा शो करदा which is the diffraction क्योंकि इदी definition हा angular width of interference fringe depend on बच्चे angular जड़ी हो किते depend कर दिया lambda दे उपर that is the wavelength resolution power of telescope depend upon बच्चे resolution power is not in syllabus देखवे थो question आरे या हना MCQ बने हुए या सो इदा मतलब last moment दे बच्चे नू पाढ़ लो हना ता किते depend कर दा बच्चे resolution power दा formula की होंदा थो डिकुल which is 1.22 lambda over D हना lambda over D या सो दो चीज़ जटे depend कर रहे है या wavelength दे उपर या diameter दे उपर सो option A is a right answer diffraction aspect is easy to notice in case of the sound wave that in case of the light wave because sound wave जडिया sound waves हुन दिगाया ओहो बच्चे half longer wavelengths हुन दिगाया ठीक है जी have longer wavelengths have longer wavelengths not half have longer wavelengths हुन दिया इसकार के जड़ायनों diffraction दे विच असी easily use कर साका दिया the wave front due to source situated at an infinity so एदा option आएगा बच्चे wave front source असी infinity दे विच कदो use कर दिया जदो की plane हुन दा मालनो sun ने थे है तासी अपने रूम दे विच बैठे है साड़ी रूम दे विच दिडिया infinite rays आ रिया ता साड़ी रूम दे अंदर plane wave front बढ़ दिया ठीक है so option number B is the right answer last MCQs of this video colors appears on a thin film of a soap and a soap bubble is due to this is important question कि जड़ी या thin film हा उधे विच बच्चे जड़ी soap bubble दे colors बांदे है वो के दे करके बांदे है interference करके ठीक है जी so बच्चे एदा जड़ा concept हा वो reflection दे विच विच विया reflection दे विच true false बच्चे तुसी खुद कर सकते है ठीक है then two marks दे question अगे बच्चे next dual nature start हो गया so next video बच्चे dual nature और atom and nuclei यह जड़ा रह गया so कल दा देन साथ the last day हा तुसी ए दो विडियोस तो लावा भी बच्चे अगर किसी हो topic दे वारे डिस्कस करना चारने है तुसी दासा कर दिया so अदरवास बच्चे हर विडियो दे नाल में बच्चे नुमेरिकल्स questions एक सेक्टरा सब पुछ डिस्कस कीता है so इस unit दे बच्चे डड़े numericals है वो मैं डारेक्ट तो अगरे दिबुक तो करवा रिया so चलो बच्चे first question किया power of lens दा जड़ा question है ओ आया power of lens आजवे था PZ equals to P1 plus P2 आएगा अगर focal length आजवे था किया आएगी 1 over F equals to 1 over F1 plus 1 over F2 so first and second question are a very simple and easy question next देखो the light of wavelength 1300 ohm is used to eliminate two slits at a distance 0.3 mm apart in a young's double state experiment fringe width observed on a screen are found to be 1.33 mm बच्चे देखो lambda given है सब्तो पहला असी lambda लिख लिया ठीका ओधी value meters देविच convert कर देथी next d दी value given है असी d दी value लिख देथी beta given है beta लिख देथी capital D तो सी पता करना formula साथे को हैगा बच्चे beta is equals to lambda D over D तद D excite दे राकलो बच्चे सानू पताया था value पुट करो double कर दो थो final answer आजेगा ठीक है बच्चे साथे Punjab board दे विच calculators allowed है simple calculators simple जिदना ते sine cause value ना लिखी होवे similarly बच्चे 2019-20 दे विच आए होए हा मतलब 17, 18, 19, 20 चाहे होए हा तो उसी ये question कर लाने हा next आज़ो बच्चे Young's double straight experiment दा question maximum and minimum interference पता करने हा so formula की हुँदा i1 over i2 is equals to beta 1 over beta 2 है ना so बच्चे beta 1 over beta 2 दी गलने ही कित्ती त असी ते formula केड़ा apply कार सागदिया i1 i2 is equal to a1 the square plus a2 the square मतलब की i1 i2 is equal to कित्दा नो लिख सागदिया a1 the square over a2 the square what is a1 a2 amplitude ठीक है जी i1 i2 is intensity so i1 i2 दी रेशो बच्चे सानो गिवन हा 16 over 1 असी लिख देती 16 over 1 so आवली term केड़ी equal to a2 over a2 square so इथे accurate अनो a और b दी form देवी चले किता so a b आ गया ठीक है so अगे देख लो इथे under root ला लिया ता गया a over b is equal to 16 दा under root लवा गया ता बढ़ गया 4 so b उद्दर ला a दी value आ गयी 4b so बचे maximum maxima किता होएगा जो दो दोना terms दो आड़ करता है minima किता होएगा जो दोना terms दो माइनस करता है a plus b the whole square a minus b the whole square so थोद्दी मर्जी है बचे a दी value पुट कर दो simple solve किता इस तरीके ना जड़ा तुसी अपना answer solve कर सा देख लो बचे 2014 दे questions आ है so recent time चे थोड़ जी less important आ है बट एक वारी दुसी इननो जरूर कर लेना हाँ बचे एदे accurate दी बुक दी पीडियाफ मैथा नो जरूर पेज साक दिया so एवाले question जड़ा तुसी अच्छे तरीके दिनाल कर लेने आ ठीक है जी next question वी बचे एदे इया next आजो lens maker formula दे बचे lens maker formula दे 2014 दे questions आ मतलब recent years दे विच मतलब आज तो 9 साल पहला दे questions आ है so तुसी इना दे थोड़ अचा cut focus करना है तुसी focus करना lens maker formula दे उपर lens maker formula हो गया बचे ओ जादा important है then बचे इता दे question कर लेना छाटे के सी कुछ नी जाना है का ठीक है 2011 वाले question उसी बिल्कुल छाड़ सा कर दे है ठीक है 2000 बचे ए होके थोड़े 11 आ ले questions मैं था नूँ सारे शो कर देन नी है ताकि जिनना बच्चेयां को telegram channel नहीं होएका वा इतो पाड़ साक दिया ठीक है बच्चे 101 इनना नूँ जरूर कर लेना मैं थोड़ी जी speed दे नाल चाल दिया ताकि 2014-15 दे questions आपा देख सके ठीक है 12, 13, 19 19 दे विच भी parallel बी वड़ा question आया हुए otherwise 2012 एक सेक्टरा दे विच ही एक question आया हुई है इनना था ही repeated questions बाण जान दिया तुसी इनना नूँ बहुत अच्छी तरीके दे नाल जड़ाया पर पेर कर लेना आ रहे या lens maker दे फार्मूले जड़े मैं था नूँ क्या रही है कि paper दे विच आन दे chances recent time दे विच जाद आया कि convex lens हा 20 cm focal length था बचे आ वाले formula ठीक है lens maker formula दे questions बचे तुसी सारे अच्छी तरीके ना कर लेने हा अगर बचे ना थी detail explanation था नूँ चाही दिया ता मेरे channel दे उपर बचे प्लस 2 दे लास्ट यर दे questions होन के numerical solve किते बचे ओ ही questions आ ही ठीक है so lens maker दे बचे अच्छी तरीके ना कर लेना यंग्स double state experiment दे numerical बहुत अच्छी तरीके ना कर लेना तो बचे कोशिक questions आ क्यालो जड़ी मैं खुद PDF बनाई हुई है लेकि 10 years दे questions कहलो और solve भी किते हुए बचे ये वाले question actually मैं YouTube दे भी करवाई हुई है so YouTube दे कुछ screenshot लेके बचे मैं विच लगा देते एदी PDF जड़िया था नूँ देख साकती है अदवाईस बचे ये ना दी PDF जिदा थर्ड यूनिट दी था नूँ बचे प्रोवाईड कार देती गई है इसी तरीके ना इस यूनिट दी जड़ी PDF है था नूँ टेलिग्राम चैनल दे उपर मिल जेगी ठीक है जी सो जानतो पहला बचे वीडियो नो तुसी लाइक करना या थे मैक्सिमम शियर करना या थेंक यू सो मच